सुनीता केजरीवाल बम्बई गई महाराष्ट्र में और वहाँ पे पुणे में 30 मिनट तक शरद पवार से बात की और Sanjay Singh के साथ। मार्केट यार्ड इलाके में निसर्ग मंगल में उन्होंने 30 मिनट तक बात की है। और आपको बता रहे हैं, महाराष्ट्र में बात हुई है, महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव हो रहे हैं, पूरे देश में ताजुब माना जा रहा है। Kejriwal जी ने जो अनशन किया था वो अनशन इन्हीं के लिए क्या था, इनके भ्रष्टाचार के लिए, शरद पवार के लिए। शरद पवार ने खुद अपने कई इंटरव्यू में बताया और आपको बता रहे हैं कि 2016 में इन्होंने बाकायदे अनशन किया था और इन्होंने कहा भी था कि, कि शरद पवार जेल में होने चाहिए, मेरे पास उसका स्विस बैंक अकाउंट नंबर है और भ्रष्टाचारियों को जो टॉप बताया था शरद पवार को बताया था। खुद Kejriwal ने उसके बाद भी इंटरव्यू बते में कहा है कई जगह कि हमने 10 रोज़ तो इसी के लिए मैंने कुछ खाया पिया नहीं था, इतने भ्रष्ट आदमी के लिए। ये Kejriwal जी ने खुद कहा था। और Kejriwal जी ने ये भी कहा, इसको इनको क्या कहते थे शरद पवार को, काला बाजारी व्यवसायी, काला बाजारी व्यवसायी कहते थे और कहते थे स्विस बैंक अकाउंट नंबर। अब ये कल मिले हैं ये लोग और Sanjay Singh भी था। कुछ लोगों का ये भी कहना है कि शायद स्विस बैंक में इनका भी नंबर है। तो अब कायदे से लोगों के ये भी डिमांड है कि सुनीता केजरीवाल जी को अब arvind kejriwal जी से नंबर पूछ के बता देना चाहिए शरद पवार का है, और इनका भी अगर अकाउंट है तो अपना भी अकाउंट बताना चाहिए सुनीता जी को। अब देखिए क्या स्थित है, आप खुद देख सकते हैं कि कितना राजनीति में लोग गिर सकते हैं, जिसके लिए खाना नहीं खाया, पंद्रह पंद्रह दिन का आमरण अनशन किया, उसी के जाके गले मिल रहे हैं। वो तो मिले थे, साथ में उनकी बीवी भी मिल रही, धर्मपत्नी भी। मतलब ताजुब की बात है, आधे आधे घंटे तक मुलाकात होना शरद पवार जी और यही। उसके बाद अभी आपको बताना है, शरद ये बाकायदे Kejriwal शरद पवार के घर गए थे तो लोग कह रहे थे भ्रष्टाचारी शिष्टाचारी हो। ये देखिए arvind kejriwal को, हमारे पास शरद पवार जी के स्विस बैंक के अकाउंट नंबर है। arvind kejriwal जी का ट्वीट है, खुद देखिए arvind kejriwal का ट्वीट है, हमारे पास शरद पवार जी के स्विस बैंक के अकाउंट नंबर है <clears throat> जो जल्द ही सार्वजनिक किए जाएंगे। मैं तो हैरान हूँ यह देखकर कि जिस बेईमान आदमी को आज जेल में होना चाहिए था वो आज इतना बड़ा नेता बन के कैसे बैठा है। ये Kejriwal जी अपने ट्वीट पे इन्होंने लिखा था 9 मई 2012 को। शरद पवार को सबसे बोले कि स्विस बैंक का अकाउंट नंबर जो जल्द ही सार्वजनिक किए जाएंगे।
सार्वजनिक नहीं किए Kejriwal जी ने, सुनीता जी ने भी नहीं किए स्विस बैंक का अकाउंट नंबर। और ये भी कह रहे हैं कि इस आदमी को जेल में होना चाहिए, Arvind Kejriwal कह रहे हैं शरद पवार को जेल। और जेल में कौन है? Arvind Kejriwal. किसमें है? भ्रष्टाचार में। ये जो पैसा जो सौ करोड़ से ऊपर का शराब में लिया गया है, ये किस बैंक में जमा है? इन्होंने शरद पवार का वाला तो बैंक अकाउंट नंबर नहीं बताया स्विस बैंक का, अपना ही बता दें कहाँ जमा किया है। किसी भी बैंक में किया हो, विदेश में किया हो, देश में किया हो, स्विस बैंक में किया है। अब शरद पवार का अभी तक नहीं बताया, इन्होंने कहा था सार्वजनिक करेंगे। अब बेहतर होगा कि सुनीता केजरीवाल जी इसके पैसे का जो एक सौ करोड़ से ज़्यादा दलाली ली गई शराब में, वो पैसा कहाँ है? और देखिए जेल में कौन है? Arvind Kejriwal. तिहाड़ में किसमें? उनसे बड़े भ्रष्टाचारी निकले और Sanjay Singh को साथ में ले गए। हर जगह शरद पवार, हर जगह Kejriwal के प्रत्येक भ्रष्टाचार में खास तौर से सिसोदिया और Sanjay Singh रहे हर जगह। यहाँ भी आप देखिए कुछ गए, कोई ना कोई गुफ्तगू हुई है, लोग बतला रहे कोई व्यापारिक गुफ्तगू हुई है, व्यापारिक लेन देन का कुछ। लोग कैसे कैसे ट्वीट कर रहे हैं Kejriwal जी के लिए इनकी वास्तविकता कि यही Kejriwal 2014 में जिन्हें बताया था भ्रष्टाचारी, आज उनकी बीवी जो है मोहतरमा क्या कही नहीं है, शिष्टाचारी। अब आप समझ लीजिए कि कहाँ पे है Kejriwal, जेल में किसमें है? कोई तीर्थ करने नहीं गए, कोई अच्छे काम में नहीं गए, जेल में शराब की दलाली में गए हैं। जब भ्रष्टाचार करके शरद पवार बाहर है तो मेरे भी आदमी को बाहर करा दो। भ्रष्टाचार चलता रहेगा, भ्रष्टाचार खत्म नहीं होगा। ये Kejriwal की मिसेज वहां जाके माथा टेक रही हैं शरद पवार जी के पास। अब आप देख सकते हैं क्या पोजीशन है कि पहले भ्रष्टाचारी बताया था, अब आज उन्हें शिष्टाचारी बता रहे हैं। और वास्तव में सबसे बड़ा भ्रष्टाचारी कौन हो गया? जो तिहाड़ जेल में है Kejriwal पे आज की डेट में सारे लोग यही कहते हैं कि ये भ्रष्टाचारी हैं, भ्रष्टाचार बंद। यही नहीं, इनके साथी भी, जो इनके साथ गया था Sanjay Singh, वो भी शराब की दलाली में जेल रहा है, अभी पैरोल पे आया, क्लीन चिट नहीं मिली। अब देखिए अमन चोपड़ा जी क्या कह रहे हैं। अमन चोपड़ा जी ने अपने ट्वीट में क्या कहा है। अमन चोपड़ा ने Arvind Kejriwal के लिए और शरद पवार के लिए। ये सुनीता केजरीवाल एक नई पिक्चर आई है। 9 मई 2012 को अमन चोपड़ा ने क्या था, शरद पवार पर Kejriwal का बयान, हमारे पास शरद पवार जी के स्विस बैंक के अकाउंट नंबर है जो जल्द ही सार्वजनिक किए जाएंगे। मैं तो हैरान हुई यह देख करके, जिस बेईमान आदमी को जेल में होना चाहिए वो आज इतना बड़ा नेता बनकर कैसे बैठा है। ये आज की तस्वीर है, ये 2012 में किया था। Kejriwal ने भी कसम खा ली, मैं तुमसे बड़ा बनूंगा, तू तो यवतमाल में जाएगा ज़्यादा ज़्यादा या वहाँ की जेल में जाएगा बम्बई के, मैं तिहाड़ जेल में जाऊंगा सबसे। आज Kejriwal उनसे ज़्यादा, वो तो उनको गन्ने के सीरे का दलाल कहा जाता, ये शराब के सीधे सीधे दलाल हो गए। 2016 की मैं आपको बात बता रहा हूँ कि एनसीपी पार्टी ने कहा था कि मैं आपके खिलाफ मानहानि का मुकदमा दायर कर रहा हूँ, मानहानि का नवंबर में, और उस पर आप समझ लीजिए आज बाकायदे एनसीपी की मीटिंग हुई थी। एनसीपी की मीटिंग में क्या कहा गया था सुन लीजिए। नेता माजिद मेनन ने कहा था कि ये आदमी जो है Kejriwal जो कह रहा काला बाजारी व्यवसायी, इसको मैं हिदायत देता हूं कि ये अपने आचरण को सुधार ले, बहुत वैसे शब्दों में कहा था, और इसके खिलाफ मानहानि का मुकदमा दायर करेंगे और ये अगर जल्दी अपने में सुधार नहीं करता है तो इसको उसी की भाषा में जवाब देंगे। ये इस तरह से बहुत तगड़े से इनको हड़काया था। मैं आपको बता रहा हूँ ये नवंबर 2016 की बात है। अब उस पर क्या हुआ है सुन लीजिए। नवंबर 2016 में पर उसमें लास्ट में ये हुआ है कि बताते ये है कि इस Kejriwal जी ने चुपचाप अपने आदमियों के जरिए शरद पवार के यहाँ घुटने टेक दिए, बोले माफ़ कर दो, हमको मानहानि का मुकदमा ना लगाना। और Kejriwal फिर चुप हो गए थे। और यही इन्होंने काम जेटली जी के यहाँ किया। जब जेटली जी के यहाँ मानहानि का मुकदमा दायर हुआ, ये हारने लगे तो वहाँ पहुँच गए, पैर छू लिए, वहाँ साष्टांग दंडवत होने लगे, तो जेटली जी ने माफ़ कर दिया, बोले ये सब क्या ज़रूरत थी। यही इन्होंने ब-, पंजाब में किया, जिसमें मनीष सिसोदिया और Sanjay Singh में कोई फंसा हुआ था। जब अभी तारीख में कुछ दिन पहले गए तो पता चला Kejriwal पहले अपना सब रफा दफा कर चुके हैं। इस तरह Kejriwal होशियारी से आप देखिए क्या पोजीशन है। और इन्होंने हमेशा कहा कि शरद पवार अभी तक उन्होंने कहा था सार्वजनिक करेंगे, अभी तक इन्होंने सार्वजनिक नहीं किया। आपको ये भी बतला दें, जो Kejriwal की मिसेज मिलने गई, इससे आप पार्टी की महाराष्ट्र की इकाई बहुत ज़्यादा खिलाफ है।
प्रीति शर्मा मेनन ने अभी कुछ दिन पहले कहा था कि 36 विधानसभा जो महाराष्ट्र के बॉम्बे की है उसमें हम पूरा पूरा लड़ेंगे और महाराष्ट्र की कई विधानसभा लड़ेंगे। ये सौदा करने गई हैं, ये पता चला है कि ये वहाँ पे, और जबकि प्रीति शर्मा वहाँ की आप पार्टी ने कहा, वो ये भी वो लोग कह रहे हैं कि हमने मेहनत की यहाँ महाराष्ट्र में, ऐसे यूपी में की गई, यूपी में काफ़ी लोगों से पैसा वगैरह लिया गया, काफ़ी उन लोगों ने मदद की और यूपी में लोकसभा चुनाव नहीं लड़ा, जबकि उन लोगों ने काफ़ी, यही महाराष्ट्र के लोगों ने बहुत मदद की, हर तरह से पार्टी में मदद की, फंड भेजे, मगर वहाँ पर भी लोकसभा नहीं लड़ा। अब ये इस चक्कर पे गई हैं, कहीं ना कहीं कोई पैसे का लेन देन है और ये पता चला है कि कोई पैसे का, कोई बैंक बैंक के अकाउंट का कुछ व्यापारी को जो काला बाजारी व्यवसायी कहा था, आज दोनों लोग काला बाजारी व्यवसायी के दोनों आप समझ लीजिए एक रिकॉर्ड हो गए और दोनों इन काला बाजारी व्यवसायी के रूप में पहुंचे। अब देखिए क्या है, ये गठबंधन चुपचाप मिलना पूरे में ये साफ है कि दो बड़े भ्रष्टाचारी, दो बड़े भ्रष्टाचारी चुपचाप मिले और Sanjay Singh उसमें साथ में गए। आप पार्टी के लोगों को इसमें नहीं शामिल किया, ना एनसीपी का। ये एक दूसरे को भ्रष्टाचार छिपाने के लिए और ये ये चाहती हैं कि किसी तरह से Kejriwal छूट जाए, किसी तरह से Kejriwal छूट जाए। ये जो मेल मिलाप है भ्रष्टाचारियों का, आप देख लीजिए राजनीति का कितना स्तर गिर चुका है। जो एक आदमी 10 दिन से ज़्यादा का आमरण अनशन करता, कहता हमने कुछ खाया पिया नहीं, उन्हीं से मिलता है सिर्फ अपने स्वार्थ के लिए, अपने भ्रष्टाचार को कम करने के लिए। इनके आने से आपको बताना है, आप पार्टी में साफ सूंघ गया और साथ में शरद पवार की एनसीपी में उनके कार्यकर्ताओं का कहना है कि Kejriwal ग्रुप जो है ये राजनीतिक छूत है, अगर जिसके साथ मिलेंगे उसका पतन हो जाएगा। Congress के साथ ये मिले Delhi में, Congress भी अपनी सीटें हार गई, जबकि दो सीटों में Congress अच्छा लड़ रही थी, आप भी हार गई। यही गुजरात में रहा, गुजरात में इन्होंने समझौता किया, वहाँ Congress पाँच छः सीटें फाइट कर सकती थी, जीत सकती थी, Congress का गुजरात में पतन हो गया। Delhi में पूर्वी Delhi और चांदनी चौक किसी समय आप Congress जीत रही थी, मगर आपके गठबंधन की वजह से नुकसान हो गया, ये मानना है उनका। इसीलिए शरद पवार की पार्टी कार्यकर्ता कह रहे हैं, ये ये चाह रहे हैं कि Delhi और महाराष्ट्र में दोनों का गठबंधन हो जाए और हम फायदा उठा लें आप। हालांकि दोनों के कार्यकर्ता नाराज हैं। मैं आपको बता रहा हूँ, प्रीति मेनन शर्मा ने अभी कुछ दिनों पहले स्पष्ट रूप से कह दिया गया था कि हम वो गलती नहीं करेंगे जो Delhi में किसी भी कीमत में इनसे गठबंधन नहीं करेंगे।
बॉम्बे की 36 सीटें और महाराष्ट्र की अन्य सीटों में हम अपने कैंडिडेट उतारेंगे और अगर गठबंधन हुआ तो हमें कोई दूसरा विकल्प सोचना पड़ेगा। ना एनसीपी चाह रहे ना ये, मगर चूंकि भ्रष्टाचारी भ्रष्टाचारी आपस में एक है, दोनों एक दूसरे के दुश्मन थे, इन्होंने आमला। मगर आप देखिए, दुर्भाग्य देखिए कि भ्रष्टाचारी इनको एक किए हुए हैं। दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार।